सभी को जय हिंद।
सभी को जय हिंद।
मैं Nitin Nikode स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NC the way of success में।
मैं Nitin Nikode स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में।
देखिए, आज एक मास्टर वीडियो लेकर आया हूँ उन बच्चों के लिए जो एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं और इंडियन आर्म फोर्स में जाना चाहते हैं।
देखिए, आज एक मास्टर वीडियो लेकर आया हूँ उन बच्चों के लिए जो एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं और इंडियन आर्म फोर्स में जाना चाहते हैं।
तो बहुत से बच्चों के कमेंट आए थे कि सर एनसीसी को ज्वाइन कैसे करें, एनसीसी को ज्वाइन करने के लिए कितनी उम्र चाहिए, कौन से क्लास में एनसीसी को ज्वाइन किया चा-, ज्वाइन करना चाहिए, एनसीसी की नोटिफिकेशन कब निकलती है, एनसीसी में भर्ती होने के लिए रनिंग हाइट कितना होना चाहिए, एनसीसी में भर्ती के समय एग्जाम और इंटरव्यू में क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
तो बहुत से बच्चों के कमेंट आए थे कि सर एनसीसी को ज्वाइन कैसे करें, एनसीसी को ज्वाइन करने के लिए कितनी उम्र चाहिए, कौन से क्लास में एनसीसी को ज्वाइन किया जाए, ज्वाइन करना चाहिए, एनसीसी की नोटिफिकेशन कब निकलती है, एनसीसी में भर्ती होने के लिए रनिंग हाइट कितना होना चाहिए, एनसीसी में भर्ती के समय एग्जाम और इंटरव्यू में क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
सर, मेरे कॉलेज में अगर एनसीसी नहीं है तो क्या मैं दूसरे कॉलेज में एनसीसी कर सकता हूं?
सर, मेरे कॉलेज में एनसीसी नहीं है तो क्या मैं दूसरे कॉलेज में एनसीसी कर सकता हूँ?
एनसीसी को, को क्या गर्ल्स को भी ज्वाइन कर सकती है?
एनसीसी को, को क्या गर्ल्स को भी ज्वाइन कर सकती है?
क्या बीए वाले लड़के एनसीसी को ज्वाइन कर सकते हैं?
क्या बीए वाले लड़के एनसीसी को ज्वाइन कर सकते हैं?
क्या आफ्टर ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन होने के बाद भी क्या मैं एनसीसी को ज्वाइन कर सकता हूं?
क्या आफ्टर ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन होने के बाद भी क्या मैं एनसीसी को ज्वाइन कर सकता हूँ?
ये तरह तरह के क्वेश्चंस मुझे पूछे गए।
ये तरह तरह के क्वेश्चंस मुझे पूछे गए।
और साथ में अगर एनसीसी में एडमिशन करना हो तो हमें डॉक्यूमेंट क्या चाहिए, इस तरह के बहुत से क्वेश्चन पूछे गए।
और साथ में अगर एनसीसी में एडमिशन करना हो तो हमें डॉक्यूमेंट क्या चाहिए, इस तरह के बहुत से क्वेश्चन पूछे गए।
तो आज आपको जितने भी आपके मन में क्वेश्चन होंगे एनसीसी के रिलेटेड, वो सभी आपको अभी पता चल जाएंगे।
तो आज आपको जितने भी आपके मन में क्वेश्चन होंगे एनसीसी के रिलेटेड, वो सभी आपको अभी पता चल जाएंगे।
इसीलिए इस वीडियो को मास्टर वीडियो कहा जाता है।
इसलिए इस वीडियो को मास्टर वीडियो कहा जाता है।
तो अभी जानेंगे पूरा स्टेप बाय स्टेप, बने रहिए वीडियो के साथ।
तो अभी जानेंगे पूरा स्टेप बाय स्टेप, बने रहिए वीडियो के साथ।
चलिए शुरू करते हैं।
चलिए शुरू।
देखिए, सबसे पहले बताऊंगा शॉर्ट में कि व्हाट इज एनसीसी, एनसीसी क्या है। तो इस बात को ध्यान दीजिएगा, एनसीसी एक ट्री सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स, इन तीनों सेनाओं का एक संगठन है। इसमें आप अपनी स्वेच्छा से एनसीसी को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिएगा बेटा, इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आप आओ एनसीसी में, ऐसा ज़बरदस्ती नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड हो, आपकी अगर इच्छा है तो ही आप आ सकते हैं, वरना कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और इस बात को भी मैं क्लियर करना चाहूँगा कि ये कोई अलग से कोर्स नहीं होता है। देखिए, ये आपको कॉलेज में पढ़ते पढ़ते ही इसको एक एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ की जैसी इसको आपको ट्रेनिंग करना होता है। ये कोई अलग से कोर्स नहीं होता है। जैसे ही आप अपने कॉलेज में पढ़ते हो उसी के साथ एनसीसी को भी कर सकते हो। इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो चलिए, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि आपको एनसीसी में तीन विंग्स होती है। देखिएगा, एक इम्पॉर्टेंट है, ये आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को मास्टर वीडियो कहा जाता है, तो बने रहिए। देखिए, एनसीसी में तीन विंग्स होती है।
सबसे पहले तो होती है आर्मी विंग्स, उसके बाद नेवी विंग्स, उसके बाद एयरफोर्स विंग्स। ये तीन विंग्स है। आपको इन तीन विंग्स में से किस विंग में जाना है तो आप डिसाइड कीजिएगा। अगर आपको आर्मी विंग्स अच्छी लगती है तो आर्मी में जाइए, या आपको नेवी विंग्स अच्छी लगती है तो नेवी विंग्स में जाइएगा। अगर आपको फ्यूचर में इंडियन आर्मी में जाना है तो आप आर्मी विंग चूज़ कर सकते हो, या आपको इंडियन नेवी में जाना है आगे चल के तो आप नेवी विंग्स को चूज़ कर सकते हो, या आगे चल के आपको एयरफोर्स में जाना है, इंडियन एयरफोर्स में जाना है तो आप एयरफोर्स विंग्स को चूज कर सकते हो। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। क्लियर है? अब बताऊंगा एनसीसी में दो डिवीजन होती है बेटा, इस बात को समझिएगा, पूरा स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। दो डिवीजन्स होती है, सबसे पहली होती है जूनियर डिवीजन, उसके बाद सीनियर डिवीजन। अब देखेंगे कि ये जूनियर डिवीजन और सीनियर डिवीजन इन दोनों की कहानी क्या है। ये जूनियर डिवीजन किसे कहा जाता है, सीनियर डिवीजन किसे कहा जाता है, ये पूरा क्लियर कर देंगे अभी। तो देखिए, जान जूनियर डिवीजन किसे कहा जाता है, तो जिसमें एट क्लास से लेकर टेंथ क्लास के बच्चे आते हैं, मतलब कि ये एक स्कूल लेवल का होता है जिसमें एट क्लास से टेंथ क्लास के बीच के बच्चे जूनियर डिवीजन में आते हैं। इस बात को ध्यान दीजिएगा। साथ ही में गर्ल्स भी एज ए सेम, आप एट क्लास, नाइन क्लास और टेंथ क्लास के बच्चे जिसमें आते हैं उसको जूनियर डिवीजन कहा जाता है। गर्ल्स भी इसमें आ जाती है। तो इसे जेडी जूनियर डिवीजन और जेडब्ल्यू जूनियर वुमन कहा जाता है। इन दो शॉर्ट फॉर्म के नाम से भी उन्हें जाना जाता है, जेडी और जेडब्ल्यू। क्लियर है? अब देखते हैं कि सीनियर डिवीजन क्या होता है। देखिएगा, सीनियर डिवीजन किसे कहा जाता है कि जिसमें टेंथ क्लास के ऊपर के बच्चे, मतलब कि कॉलेज लेवल आता है उसमें। देखिए, एलेवेंथ कक्षा के ऊपर के बच्चे, टेंथ क्लास के ऊपर के बच्चे, मतलब eleventh, twelfth, first year, second year और फाइनल अंडर ग्रेजुएशन। ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन के बच्चे इसमें नहीं आएंगे बेटा। सीनियर डिवीजन में आप एलेवेंथ क्लास से लेकर आप ग्रेजुएशन तक के बच्चे आते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन के बच्चे इसमें नहीं आते हैं। उसी तरह से इसमें इंक्लूडिंग एक गर्ल्स डिवीजन भी होती है जो कि सीनियर डिवीजन में वो भी आ जाती है। ठीक है, इसमें गर्ल्स के लिए भी सेम है, एलेवेंथ क्लास से लेकर आप फाइनल ईयर तक, एलेवेंथ क्लास से लेकर आप फाइनल ईयर तक इसमें आते हो। ठीक है, अगर मान लीजिएगा आप एलेवेंथ क्लास में हो तो आप किस में आओगे, सीनियर डिवीजन में आओगे। अगर मान लीजिएगा आप एट क्लास में हो, नाइन्थ क्लास में हो तो आप जूनियर डिवीजन में आओगे। तो क्लियर है? तो एक बात को ध्यान दीजिएगा कि सीनियर डिवीजन को बेटा हमेशा एसडी और एसडब्ल्यू के नाम से जाना जाता है। क्लियर है? सीनियर डिवीजन को एसडी और एसडब्ल्यू के नाम से जाना जाता है।
तो देखिए अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एनसीसी की ट्रेनिंग कितने साल की होती है ये भी समझ लीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप सभी चीज़ें समझेंगे। एनसीसी की ट्रेनिंग कितने साल की होती है, तो देखिए एनसीसी की जो ट्रेनिंग होती है वो तीन साल की होती है, इस बात को ध्यान दीजिएगा पहले। तो बात करेंगे जूनियर डिवीजन में। देखिए जूनियर डिवीजन में जो एनसीसी की ट्रेनिंग होती है वो तीन साल की होती है और सीनियर डिवीजन में भी तीन साल की होती है। तो जूनियर डिवीजन से स्टार्ट करेंगे, eight class, nine class and ten class. ठीक है, आप आठवीं कक्षा, नौवीं कक्षा और दसवीं कक्षा में हो तो आठवीं कक्षा में आपको बेसिक ट्रेनिंग दी जाती है एनसीसी की, नौवीं कक्षा में भी आपको बेसिक ट्रेनिंग दी जाती है एनसीसी की और दसवीं कक्षा में आपको ए सर्टिफिकेट दिया जाता है। ध्यान दीजिएगा, दसवीं कक्षा में आपको ए सर्टिफिकेट दिया जाता है। ओके, क्लियर है? जूनियर डिवीजन में एनसीसी तीन साल की होती है। अब बात करेंगे कि सीनियर डिवीजन में कितने साल की होती है। तो सीनियर डिवीजन में भी तीन साल की एनसीसी होती है, तीन साल आपको देना पड़ेगा। तो सबसे पहले फर्स्ट ईयर में बात करेंगे, इसमें फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर कहा जाता है इसे। तो फर्स्ट ईयर में बेटा आपको बेसिक ट्रेनिंग दी जाएगी एनसीसी की, सेकंड ईयर में आपको एनसीसी का बी सर्टिफिकेट दिया जाएगा और थर्ड ईयर में आपको एनसीसी का सी सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इस तरह से जो है वो एनसीसी की जो ट्रेनिंग होती है वो तीन साल की होती है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब देखेंगे जो बच्चों ने जो क्वेश्चन पूछे थे उन सभी के आंसर देखेंगे। अगर आपको एनसीसी ज्वाइन करना है तो पूरा स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो पहला स्टेप हमारा क्या होगा, तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन और सबसे पहली स्टेप, एनसीसी को ज्वाइन कैसे करें। देखिए ये फर्स्ट स्टेप है बेटा। अगर आपको एनसीसी ज्वाइन करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अगर मान लीजिएगा आपको जूनियर डिवीजन में करना हो या सीनियर डिवीजन में करना हो तो आपको पहले जिस कॉलेज में एनसीसी है उस कॉलेज में एडमिशन करनी पड़ेगी। फर्स्ट स्टेप, एनसीसी ज्वाइन करना है तो जिस कॉलेज में एनसीसी है आपके, उस कॉलेज में आपको एडमिशन करनी पड़ेगी। मान लीजिएगा अगर आप टेंथ क्लास पास हो, अगर आपको एलेवेंथ में एडमिशन करना है और आपको एलेवेंथ में भी आपको एनसीसी में भी एडमिशन करना है तो आपको ऐसा कॉलेज देखना पड़ेगा जिस कॉलेज में एनसीसी हो उस कॉलेज में आप एलेवेंथ क्लास में एडमिशन कर सकते हो। या हो सकता है आप ट्वेल्थ पास कर लिए हो और ट्वेल्थ पास करने के बाद अगर आपको एनसीसी भी लेना है तो आप फर्स्ट ईयर में जब जिस कॉलेज में एडमिशन करना चाहते हो उस कॉलेज में एनसीसी होना चाहिए, उसी कॉलेज में आप एडमिशन कीजिएगा, तभी आपको एनसीसी में एडमिशन मिल सकती है। इस बात को क्लियर है ये? ओके, चलिए अब बात करेंगे बेटा सेकेंड क्वेश्चन की, स्टेप टू की। अब एनसीसी को ज्वाइन करने के लिए कितनी उम्र चाहिए? बहुत से बच्चों के क्वेश्चन होते हैं, कितनी उम्र चाहिए? तो बताऊंगा जूनियर डिवीजन के लिए तेरह से सोलह वर्ष, तेरह तेरह से सोलह साल के बच्चे को जूनियर डिवीजन में लिया जाता है। और सीनियर डिवीजन की अगर बात करें तो उसमें सोलह से चौबीस साल के बच्चों को लिया जाता है। इसकी जो मिनिमम एज है वो सोलह और मैक्सिमम एज जो है वो चौबीस वर्ष के बीच में के जो भी कैडेट्स होंगे, जो भी बच्चे होंगे, उनको एनसीसी में एडमिशन दिया जाएगा। तो आप 24 ईयर के हो तब भी आप एनसीसी को ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं स्टेप थ्री पे। तीसरा क्वेश्चन बनता है बच्चों का, एनसीसी एनसीसी को कौन से क्लास में ज्वाइन करना चाहिए? बहुत से इंपॉर्टेंट है कि बहुत से बच्चों को लगता है कि यार किस क्लास में मुझे एनसीसी को ज्वाइन करना चाह करना चाहिए। अगर मान लीजिएगा आप जूनियर डिवीजन में हैं तो आप एट्थ क्लास में ज्वाइन करो, नाइन्थ क्लास में ज्वाइन करो, कोई बात नहीं है। लेकिन आप टेंथ क्लास में ज्वाइन नहीं कर सकते हो जूनियर डिवीजन में, आप एट में और नाइन्थ में कर सकते हो। ठीक है, अगर बात करेंगे हम सीनियर डिवीजन की, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे most of the senior division के बारे में बात करते हैं। तो सीनियर डिवीजन में बेटा आप एलेवंथ क्लास में बहुत ही अच्छा मौका है, आप एलेवंथ क्लास में एनसीसी ज्वाइन कर लो। हो सकता है गलती से अगर आप एलेवंथ क्लास में ज्वाइन नहीं कर पाए तो आप ट्वेल्थ क्लास में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ट्वेल्थ क्लास में कर दो, ट्वेल्थ फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर आपका तीन साल में एनसीसी कंप्लीट हो जाएगा। मान लीजिए आपने ट्वेल्थ में भी नहीं किया तो आप फर्स्ट ईयर में आप आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, फर्स्ट ईयर में कर सकते हो। मान लीजिए अगर आप बीई कर रहे हो, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, अगर बीई कर रहे हो तो आप सेकंड ईयर में भी कर सकते हो। लेकिन इस बात को ध्यान दीजिएगा, लेकिन आप बीए, बीकॉम, बीएससी कर रहे हो तो बेटा आप सेकंड ईयर में अगर एनसीसी लोगे तो आपको यूजफुल नहीं होगा, क्योंकि सेकंड ईयर में आप जब लोगे तो फर्स्ट ईयर आपको बेसिक ट्रेनिंग और सेकंड लास्ट ईयर में आपको सिर्फ फाइनल ईयर में जब आप होंगे तब आपको बी सर्टिफिकेट मिलेगा। क्लियर है? जब आप सेकंड ईयर में लेते हो तब आपको देखिए एनसीसी तीन साल की होती है, अगर आप सेकंड ईयर में लेते हो तो आपको पहले साल बेसिक ट्रेनिंग दी जाती है और जब आप फाइनल में होंगे तब आपको बी सर्टिफिकेट मिलेगा, यानी कि आपको सी सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा। अगर बेस्ट अगर अच्छा है, अगर आपको एनसीसी लेना है तो आप एलेवंथ में एलेवंथ क्लास में लीजिए या ट्वेल्थ क्लास में लीजिए, या ज़्यादा से ज़्यादा आप फर्स्ट ईयर में ले सकते हैं। अगर आप बी के स्टूडेंट है, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग के, तो आप एनसीसी को सेकेंड ईयर में भी ले सकते हैं, क्योंकि उनका जो कोर्स होता है वो चार साल का होता है, तो सेकेंड ईयर में भी ले सकते हो आराम से, वो सी सर्टिफिकेट कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन बीए, बीकॉम, बीएससी वाले जो बच्चे हैं वो सेकेंड ईयर में करेंगे तो उनको सी सर्टिफिकेट नहीं मिल सकता है, सिर्फ उनको बी सर्टिफिकेट ही मिलेगा। चलिए अब बात करते बेटा कि एनसीसी की स्टेप नंबर फोर की बात करते हैं। अब एनसीसी की नोटिफिकेशन कब निकलती है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ऐसा तो नहीं कि आज जिस कॉलेज में एडमिशन आपने की है उस कॉलेज में एनसीसी है तो आपको सीधा एनसीसी में एडमिशन मिलेगी, ऐसा नहीं है। इस बात को ध्यान दीजिएगा, आपने तो एडमिशन की है। देखिए अब एनसीसी की नोटिफिकेशन कब निकलती है, तो जो एनसीसी की नोटिफिकेशन है वो हमेशा जुलाई मंथ में निकलती है, जुलाई मंथ में निकलती है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। और जुलाई के फर्स्ट और सेकेंड वीक में वो नोटिफिकेशन जो है वो निकल जाती है। अब आपको पता कैसे चलेगा कि एनसीसी की नोटिफिकेशन निकली है, तो देखिएगा एनसीसी के नोटिफिकेशन को आपके नोटिस बोर्ड पे लगाया जाता है, नोटिस बोर्ड पे लगाया जाता है। आपको चेक करना होता है डेली की नोटिस बोर्ड पे क्या नोटिस लगी है, उसी में भी एनसीसी की भी नोटिस लग जाएगी। हो सकता है कोई कैडेट आपके क्लासरूम में आकर आप सभी को बताए दे, बता भी सकता है कि जिस कैडेट को, जिस भी बच्चों को एनसीसी ज्वाइन करना है वो एनसीसी रूम में, रूम में आकर मिल सकते हैं, ऐसा भी कह सकता है कोई कैडेट आके आपके रूम, आपके क्लास में। या हो सकता है आपके नोटिस बोर्ड में लग जाए, तो या हो सकता है आपके प्रिंसिपल के द्वारा आपको प्रेयर के समय भी इसका इंफॉर्मेशन दिया जाता है। तो ये जो नोटिफिकेशन है इस तरह से आपको पता चलती है बेटा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। चलिए, इसलिए आप हमेशा जो होता है आप नोटिस बोर्ड को हमेशा चेक करते रहिएगा, तब आपको पता चल जाएगा। अगर आप जूनियर डिवीजन में है तो स्कूल में हो तो स्कूल में कोई दिक्कत ही नहीं है, आपको प्रेयर के समय पता चल जाता है। और साथ ही में देखिएगा आपके जो, जो भी कैडेट है, एक लड़का आपके रूम में, आपके क्लासरूम में आता है, क्लासरूम में आपके, आपको सभी को बता देता है कि जिसको भी एनसीसी ज्वाइन करना है वो आप सभी एनसीसी रूम में मिल सकते हो। ठीक है, चलिए यहाँ तक क्लियर है। अब बात करेंगे स्टेप फाइव की। स्टेप फाइव की, स्टेप पाँच क्या है, तो एनसीसी में भर्ती होने के लिए हाइट, रनिंग कितना होना चाहिए। बहुत से बच्चों के कमेंट्स आए थे कि हाइट कितना चाहिए, रनिंग कितना चाहिए, सब देखिएगा, सब कुछ क्लियर करेंगे स्टेप बाय स्टेप। ओके, पूरे बेसिक से जान रहे हैं हम। तो अब देखेंगे हाइट कितना चाहिए और रनिंग कितना चाहिए। देखिए अब क्या होता है बेटा, एनसीसी की वैकेंसी होती है बहुत कम, उसमें आते हैं बच्चे ज़्यादा। बच्चे जब ज़्यादा आते हैं तब आपके एएनओ सर को क्या करना पड़ता है, मजबूरन मजबूरन आपके एएनओ सर को क्या करना पड़ता है, उसमें हाइट की पैरामीटर डालना होता है, उसमें रनिंग की पैरामीटर डालना होता है। क्योंकि क्या होता है, वैकेंसी कम होती है, बच्चे ज़्यादा होते हैं, अब लिया जाए तो किसे लिया जाए, इसीलिए बेटा क्या करना पड़ता है कि हाइट, जो अच्छे अच्छे हाइट वाले बच्चे हैं उनको लिया जाता है, जो अच्छे हाइट नहीं है, जिनकी कम हाइट है उनको नहीं लिया जाता है। तो इसीलिए ये हाइट और रनिंग को रखा जाता है। ये हर जगह पे नहीं रखा जाता है, जहाँ पे ज़्यादा भीड़ होती है, जहाँ पे ज़्यादा बच्चे आते हैं, वहाँ पे ये कंडीशन को रखा जाता है। रनिंग, अगर रनिंग की बात करें तो आपको 1600 मीटर दौड़ना पड़ता है। जो भी कैडेट्स कम से कम समय में जल्द से जल्द 1600 मीटर पार करेंगे उनको लिया जाता है। अब देखिए कि बच्चे ज़्यादा होने के कारण ये कंडीशन लगती है, जहाँ पे बच्चे ज़्यादा नहीं है वहाँ पे कंडीशन नहीं लगेगी, वहाँ पे ना हाइट की भी कंडीशन नहीं लगेगी, रनिंग की भी कंडीशन नहीं लगेगी। आप कितने भी छोटे हो आप तब भी आप एनसीसी में ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, लेकिन बच्चे ज़्यादा हो तो ये कंडीशन लगेगी। चलिए अब बात करते हैं बेटा स्टेप नंबर सिक्स की, क्वेश्चन नंबर सिक्स की। एनसीसी भर्ती, एनसीसी में भर्ती के समय एग्जाम में क्या क्वेश्चंस और इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है, ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए जहाँ पे मैंने पहले ही बताया था कि जहाँ पे बच्चे ज़्यादा होते हैं उनको छांटना पड़ता है, उनको छांटने के लिए एक एग्ज़ाम रखा जाता है और इंटरव्यू रखा जाता है कि जिसकी वैकेंसी एनसीसी की कम होती है, बच्चों को छांटने के लिए एग्ज़ाम और इंटरव्यू से गुजरना पड़ता है। अब एग्ज़ाम में क्या पूछते हैं, बहुत से बच्चों के कमेंट थे कि एग्ज़ाम में क्या पूछेंगे, तो एक बेसिक क्वेश्चन होंगे जो जीएस के क्वेश्चन होंगे, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन होंगे। अगर बात करेंगे कि इंटरव्यू में क्या पूछेंगे, तो इंटरव्यू में जो होंगे वो भी बेसिक क्वेश्चन होंगे। अब जैसे कि अगर आप इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन होंगे बेटा, तो इंटरव्यू में देखेंगे कि आप एनसीसी ज्वाइन क्यों करना चाहते हो, क्या आपको देश सेवा करने के लिए एनसीसी क्यों लगता है कि एक इम्पोर्टेंट वे है, ओके, आपके हॉबीज़ क्या है, आपके अंदर जो भी क्वालिटीज़ होगी, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस चेक किया जाएगा, आपका टीम वर्क चेक किया जाएगा, मतलब कि आपके अंदर क्या एबिलिटी है, क्या आप एनसीसी को तीन साल तक कंप्लीट कर पाओगे, ये चेक करने के लिए आपको इंटरव्यू रखा जाता है। आपको एक छोटा सा एग्जाम होता है, सौ मार्क का एग्जाम होता है, बेसिक क्वेश्चन होते हैं, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं होते, इस बात को ध्यान दीजिएगा। क्लियर है? चलिए अब देखेंगे बेटा स्टेप सेवन को, क्वेश्चन नंबर सेवन को। एनसीसी में भर्ती के समय डॉक्यूमेंट्स क्या देना पड़ता है। बहुत से क्वेश्चन बच्चों के क्वेश्चन पूछे थे कि डॉक्यूमेंट क्या देना चाहिए एनसीसी में भर्ती के समय। अब देखिएगा, आप पूरे स्टेप बाय फॉलो करते करते आप आप पहुँचे, आपका सिलेक्शन हो गया है, ठीक है, आपका सिलेक्शन हो गया, आप इंटरव्यू में भी पास हो चुके हो, आपका सिलेक्शन हो गया है। तब आपको डॉक्यूमेंट क्या देना पड़ेगा। देखिए, अगर आप जूनियर डिवीज़न में हैं, जूनियर डिवीज़न में जो है वो फिजिकल, फिजिकल हाइट, रनिंग विनिंग उतना मायने नहीं रखता है, लेकिन सीनियर डिवीज़न में बहुत मायने रखता है ये सब कुछ चीज़ें, ठीक है। तो सीनियर डिवीज़न में आपको क्या देना पड़ेगा, देखिएगा जूनियर डिवीज़न में बात करेंगे पहले। जूनियर डिवीज़न में आपको दो आपके पासपोर्ट देने पड़ेंगे, फोटो देने पड़ेंगे और एक आधार कार्ड देना पड़ेगा। अब सीनियर डिवीज़न में आपको क्या देना पड़ेगा, तो उसमें आपको दो फोटो देने पड़ेंगे, आधार कार्ड देना, आधार कार्ड की झेरॉक्स देनी पड़ेगी बेटा, और आपको टेंथ क्लास की मार्कशीट की झेरॉक्स देनी पड़ेगी, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट सिर्फ लगते हैं एनसीसी में भर्ती होने के लिए। क्लियर है यहाँ तक? चलिए स्टेप नंबर, अब यहाँ तक तो आप हो जाओगे भर्ती, एनसीसी में भर्ती हो जाओगे। लेकिन एक क्वेश्चन बनता है, एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी के मन में एक डाउट्स होता है कि मेरे कॉलेज में एनसीसी नहीं है तो क्या मैं दूसरे कॉलेज में एनसीसी कर सकता हूँ? मेरे कॉलेज में एनसीसी नहीं है, क्या मैं दूसरे कॉलेज में एनसीसी कर सकता हूँ? ये बहुत से बच्चों के मन में डाउट्स है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो ये जो बच्चे हैं बेटा, वो दूसरे कॉलेज में एनसीसी को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, इनके लिए मैं दो रास्ते बताऊंगा। तो पहला रास्ता है कि अगर आप किसी बड़े सिटीज़ में, बड़े शहर में रहते हैं या डिविजनल लेवल के सिटी में रहते हैं, तो वहाँ पे ओपन बटालियंस होती है बेटा, जहाँ पे आप किसी भी कॉलेज के बच्चे वहाँ पे जाके एडमिशन कर सकते हैं। लेकिन उनको एडमिशन जब करेंगे तो बेटा ये सब कुछ चीज़ें, ये सारी चीज़ें उनको फॉलो करनी पड़ेगी, ठीक है। उनको रनिंग, फिजिकल, मेडिकल सब चीज़ें वहाँ पे आपको करना पड़ेगा, ठीक है। और एक चीज़ अगर बताऊंगा, द सेकंड रास्ता है, अगर आप ओपन बटालियन में ज्वाइन कर सकते हो, बड़े सिटी में रहते हो, मान लीजिएगा आप छोटे सिटी में रहते हो, छोटे शहर में रहते हो, तब आप क्या करिएगा, जिस भी कॉलेज में एनसीसी है, जिस स्कूल में एनसीसी है, वहाँ पे आप उनके एनओ से आप बात करिएगा वहाँ से, और वो भी आपको बिल्कुल एनसीसी में एडमिशन देंगे। अच्छे से बात कीजिएगा उनके साथ, और आपके कॉलेज में एक नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, जिसको एनओसी कहा जाता है, आप आपके प्रिंसिपल के पास जाइएगा और प्रिंसिपल को बोलिएगा कि सर मुझे एनसीसी ज्वाइन करना है तो मुझे एक एनओसी चाहिए। तो आपके प्रिंसिपल आपको एनओसी देंगे। उस एनओसी को लेके आपको जिस भी कॉलेज में एनसीसी है उस कॉलेज के एनओ सर को आपको एनओसी को देना होगा, तभी आपको एनसीसी में एडमिशन मिलेगी। क्लियर है यहाँ तक? अब एक क्वेश्चन बनता है कि देखिए, अगर आपको एनसीसी में ज्वाइन होना हो तो आपको मेडिकली फिट होना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप मेडिकली अनफिट होते हो तो दिक्कत आती है बेटा एडमिशन के समय। अगर आपको मेडिकली फिट होना बहुत ज़रूरी है। और साथ ही में एक डॉक्यूमेंट आपको याद रखिएगा कि एनसीसी में ज्वाइन करते समय आपको एक मेडिकल सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा। क्लियर है? देखिए, ये सभी चीज़ें जब फॉलो करोगे आप, तब आपको एनसीसी में एडमिशन बिल्कुल मिल जाएगी।
ठीक है, अगर आपको एनसीसी के रिलेटेड कोई भी डाउट्स होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा कि मैं आप कि जो भी डाउट्स आपके होंगे मैं उसको रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और साथ ही में देखिएगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक कीजिए, अगर बिल्कुल भी वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, आपके पूरे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए, ताकि सभी को पता चले कि एनसीसी में एडमिशन करने के लिए क्या प्रोसेस होती है। ये बच्चों को पता नहीं है प्रोसेस क्या होती है, तो आप क्या उनकी हेल्प कर सकते हैं। तो इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए सभी व्हाट्सएप ग्रुप में। और इसी तरह की नई जानकारी पाने के लिए आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success को सब्सक्राइब कीजिए। आपका कीमती समय निकालकर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।